हाय फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से कक्षा बारह हिंदी के 20 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर के आ चुके हैं और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम इन सारे बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। और अब की बार 90% पार करना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखते रहिए। उसके पहले वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि आप बाद में भूल जाते हो, और शेयर भी कर देना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन भी प्रेस कर देना। आप यहाँ पे देख सकते हो कितने सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आ चुका हूँ और जितना मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ सब यहाँ पे देख सकते हो रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक ना, कई सालों से लगातार आ रहे हैं। और 2023 के बोर्ड के पेपर में आप भी अच्छा अंक स्कोर करना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखते रहिए। और इस वीडियो का पीडीएफ कहाँ से मिलेगा वो मैं अंत में बताऊंगा, और पीडीएफ का पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा वो भी सारा डिटेल आपको अंत में बता दूंगा। तो अंत तक जरूर देखते रहिए और समझिए कि जितना मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ सारे के सारे एकदम बोर्ड के पेपर में फंसेंगे, ठीक ना। तो शुरू से एंड तक बस खाली आपको क्या करना है, आसानी से देख लेना है। अगर आप नोट कर सकते हो तो नोट कर लेना, नहीं तो पीडीएफ इसका डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूंगा, ठीक ना। यहाँ पे समझिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया है कि निम्न में से प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की रचना नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हो किस किस सन में 2017, 18, 19, 21, 22 लगातार ये पाँच छः साल से क्वेश्चन रिपीट कर रहा है बोर्ड के पेपर में, ठीक ना। तो इसमें चार रचना का नाम दे रखा है और इसमें बताना है कि कौन सी ऐसी रचना है जो कि जी सुंदर रेड्डी की रचना नहीं है। पहला ऑप्शन क्या है, समझते हैं कि हिंदी साहित्य की भूमिका, साहित्य और समाज, लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया, वैचारिक शोध और बोध। तो इसमें यहाँ पे समझ सकते हैं कि हिंदी साहित्य की जो भूमिका है यही जी सुंदर रेड्डी की रचना नहीं है, बाकी सब साहित्य और समाज, लैंग्वेज प्रॉब्लम इन इंडिया और वैचारिक शुद्ध और बोध, ये तीनों यहाँ पे कौन लिखा है, तो सुंदर रेड्डी के द्वारा ये रचना किया गया है। और कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो हिंदी साहित्य की भूमिका, जो कि प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी के द्वारा नहीं लिखा गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम समझते हैं अगला नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि गेहूं और गुलाब के लेखक हैं। और ये भी क्वेश्चन आप समझ सकते हैं कि 2013 से लेकर के 21 तक, 13, 14, 17, 18, 19 और 21 तक लगातार ये क्वेश्चन पूछा गया है। और 2023 के बोर्ड के पेपर में सेम टू सेम यही क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि गेहूं और गुलाब के लेखक, तो गेहूं और गुलाब क्या है, तो एक रचना का नाम है, एक रचना का नाम है। और इसके लेखक कौन है, तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास, राहुल सांकृत्यायन, राम वृक्ष बेनीपुरी, वृंदावन लाल वर्मा। तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे राम वृक्ष बेनीपुरी, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, ठीक ना। तो गेहूं और गुलाब के लेखक कौन है, तो राम वृक्ष बेनीपुरी। इसको याद रखना, बोर्ड के पेपर में पक्का सेम टू सेम क्वेश्चन यही मैच होते हुए आपको दिखेगा। अगला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा कवि छायावाद का नहीं है। और ये भी क्वेश्चन आप देख सकते हो कितनी बार रिपीट कर चुका है कि ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, बीस तक ये क्वेश्चन आ चुका है। बस 2023 में आप सभी को इसे देखना बाकी है।
तो निम्नलिखित में से कौन सा कवि छायावाद का कवि नहीं है, ये बताना है। तो महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रा नंदन पंत। तो इसके राइट आंसर हो जाएंगे मैथिली शरण गुप्त। तो मैथिली शरण गुप्त जी जो है छायावाद के कवि नहीं है, बाकी सभी महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद और सुमित्रा नंदन पंत जो कि तीनों कवि हैं वो क्या हैं, छायावाद के कवि हैं। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन कि भारतेंदु युग के लेखक कौन हैं, और ये भी क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हो कितना बार रिपीट कर चुका है। तो भारतेंदु युग के लेखक कौन है, महादेव वर्मा, राम वृक्ष बेनीपुरी, सरदार पूर्ण सिंह, नगेंद्र। तो चौथा नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नगेंद्र जी हैं। तो भारतेंदु युग, युग के लेखक कौन है, तो नगेंद्र जी, ठीक ना। तो इस तरीके से आपको सेम टू सेम सारा का सारा क्वेश्चन इसी तरीके से मैच होता हुआ बोर्ड के पेपर में आप सभी को दिखेगा, ठीक ना। तो इस तरीके से यहाँ पे लिखना है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन ये है कि मेरी जीवन यात्रा आत्मकथा है। तो यहाँ पे देखो मेरी जीवन यात्रा, ये पूछ देगा कि मेरी जीवन यात्रा ये क्या है, आत्मकथा है कि जीवनी है कि, ठीक ना, निबंध है कि कहानी है, तो पूछ देगा। तो सबसे पहले आप सभी को समझना होगा कि मेरी जीवन यात्रा ये क्या है, तो एक आत्मकथा है, ठीक ना। और यहाँ पे देख सकते हो कितना बार ये क्वेश्चन रिपीट कर चुका है। तो मेरी जीवन यात्रा किसकी आत्मकथा है, तो वियोगी हरि की, राहुल सांकृत्यायन की, रामवृक्ष बेनीपुरी की या महादेवी वर्मा की। तो ये है किसकी, मेरी जीवन यात्रा। तो मेरी जीवन यात्रा जो है किसकी है, तो राहुल सांकृत्यायन की आत्मकथा है। ऑप्शन नंबर ख सही हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन ये है कि राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है वेलगा से गंगा तक, बाग विलास, पतितों के देश में, चिंतामणि। तो राम वृक्ष बेनीपुरी, तो राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना कौन है, तो पतितों के देश में। इसे हमेशा याद, आप सभी लोग याद रखना कि पतितों के देश में किसकी रचना है, तो राम वृक्ष बेनीपुरी की। यह भी क्वेश्चन कर सकता है कि पतितों के देश में किसकी रचना है, ऑप्शन दे देगा कई सारे लेखक का, कवि का, ठीक ना। तो इस तरीके से आप सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि सौ अजान एक सुजान के लेखक। देखो बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन है, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, रामकृष्ण दास, श्रीनिवास दास। तो सातवां का राइट आंसर हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट। और यहाँ पे देख सकते हो कितना बार ये क्वेश्चन रिपीट कर चुका है, तेरह से लेकर के लगातार बीस और उन्नीस तक आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन इससे भी खतरनाक क्वेश्चन है कि ग्यारह वर्ष का समय के रचनाकार कौन है।
ठीक ना। तो ग्यारह वर्ष के समय, ग्यारह वर्ष का समय के रचनाकार कौन है? मुंशी इंसा अल्लाह खां, राजेंद्र बाला घोष, रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, ठीक ना। तो आठवां का यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी हैं। कौन है? कौन है? रामचंद्र शुक्ल जी। नौवां नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, और ये जो क्वेश्चन है बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के इतिहास के लेखक कौन हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास के लेखक का नाम बताना है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, डॉक्टर नगेंद्र हैं, डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी हैं। तो हिंदी साहित्य के इतिहास के लेखक कौन है? तो रामचंद्र शुक्ल जी हैं। कौन सा हो जाएगा? रामचंद्र शुक्ल जी। तो जितना मैं बताते चल रहा हूँ सभी को नोट कर लेना, नहीं तो इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम से या व्हाट्सएप ग्रुप से डाउनलोड कर लेना, मैं यहाँ पे उसका लिंक दे दूंगा, ठीक ना। अगर आप चाहते हो कि आंसर के साथ दे देना तो मैं इसका आंसर के लिए एक अलग से पेज ऐड कर दूंगा, वहाँ से आप सभी लोग इसका आंसर भी देख सकते हो, ठीक ना। अगला क्वेश्चन यह है कि पतिव्रता निबंध के लेखक हैं। तो प्रति पतिव्रता निबंध के लेखक कौन है? तो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, सरदार पूर्ण सिंह, हरिशंकर परसाई, डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। तो चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही है, और एक ऑप्शन को किस तरीके से लिखना है बोर्ड के पेपर में, मैं आप सभी को इसकी लिखने का तरीका अंत में बताऊंगा, ठीक ना। तो पतिव्रता निबंध के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सरदार पूर्ण सिंह। कौन हो जाएंगे? सरदार पूर्ण सिंह हो जाएंगे, ठीक ना। अगला क्वेश्चन खतरनाक क्वेश्चन है कि ब्राह्मण पत्र के संपादक हैं, यानी कि जो ब्राह्मण पत्र आता था उसका संपादन कौन से लेखक या कौन से कवि करते थे? ऑप्शन दे रहा है कि बालकृष्ण भट्ट, राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र, पंडित लल्लू लाल। तो ब्राह्मण पत्रिका या ब्राह्मण जो पत्र है उसके संपादक कौन है? तो उसके संपादक है प्रताप नारायण मिश्र। कौन है? प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, ठीक ना। अगला क्वेश्चन बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मेरी असफलताएं किसकी रचना है? देख सकते हैं कि ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस और इक्कीस में लगातार ये क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, किसी न किसी बोर्ड के पेपर में या प्री बोर्ड के पेपर में लगातार क्वेश्चंस पूछा जा रहा है, ठीक ना। तो मेरी असफलताएं किसकी रचना है? बाबू गुलाब राय की, अमृत राय की, वियोगी हरि की, राय कृष्ण दास की। तो बारहवें का राइट आंसर हो जाएगा बाबू गुलाब राय की। मेरी असफलताएं किसकी रचना हो जाएगी? तो बाबू गुलाब राय की, ठीक ना। अगला क्वेश्चन समझ लेते हैं, आवारा मसीहा। ये जो क्वेश्चन है बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये बोर्ड के पेपर में पक्का इस बार देखने को मिलेगा कि आवारा मसीहा के लेखक कौन है।
कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, प्रभाकर मिश्र, विष्णु प्रभाकर, लक्ष्मी नारायण मिश्र। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जितना भी यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है सब एक दूसरे से मिलता जुलता है। एग्जामिनर आपको भटकाने की, परेशान करने की कोशिश करेगा, लेकिन आप सभी को विचलित नहीं होना है, अपने मार्ग से हटना नहीं है। आप सभी को पढ़ के जाना है, बोर्ड के पेपर में टॉप करना है। 90% प्लस स्कोर करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, ठीक ना। तो आवारा मसीहा के लेखक कौन हो जाएंगे? तो विष्णु प्रभाकर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विष्णु प्रभाकर जी हो जाएंगे, ठीक ना। अब अगला क्वेश्चन ये है कि कल्पना निबंध संग्रह है। कल्पना निबंध संग्रह किसकी रचना है? कल्पना, ये जो कल्पना क्या है? तो एक निबंध है, एक ऐसे है। कल्पना क्या है? एक ऐसे है। और ये ऐसे ये, ये निबंध किसने लिखा है इसके बारे में बताना है कि हरिशंकर परसाई का है, कि कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी का है, या हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, या वासुदेव शरण अग्रवाल जी का है। यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन कितना बार ये रिपीट कर चुका है। तो कल्पना निबंध किसका संग्रह है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन इससे भी खतरनाक क्वेश्चन है कि चिंतामणि की गद्य विधा है। चिंतामणि क्या है ये बताना है कि नाटक है, कि उपन्यास है, कि निबंध है, कि कहानी है, ठीक ना। तो चिंतामणि क्या है? तो चिंतामणि एक उपन्यास है। क्या है? एक उपन्यास, याद रखना, भूलना नहीं है कि चिंतामणि क्या है, तो एक उपन्यास है, ठीक। अब अगला क्वेश्चन सेम टू सेम इसी पे आधारित है कि परीक्षा गुरु, ये जो क्वेश्चन है वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। परीक्षा गुरु किसकी रचना है ये भी पूछ सकता है, या पूछ सकता है कि परीक्षा गुरु रचना जो है किस विधा की रचना है, कहानी है कि उपन्यास है कि नाटक है कि जीवनी है। तो परीक्षा गुरु क्या हो जाएगा? ये भी उपन्यास है। क्या है? ये भी उपन्यास है, ठीक ना। अब अगला क्वेश्चन ये है कि खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन है? वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास, साकेत या कामायनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रिय प्रवास। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा हो जाएगा? तो प्रिय प्रवास, ठीक ना, इसको याद रखना, ठीक। अब अगला क्वेश्चन समझ लेते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार में शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री को अलंकृत करने वाले साहित्यकार हैं। देखो ये जो क्वेश्चन है इस बार पक्का पूछेगा। उत्तर प्रदेश सरकार में शिक्षा मंत्री और गृह मुख्यमंत्री को अलंकृत करने वाले साहित्यकार कौन है? राहुल सांकृत्यायन, डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल या डॉक्टर संपूर्णानंद, इनमें से कोई नहीं। तो 18 का राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर संपूर्णानंद, ठीक। अब अगला क्वेश्चन समझ लेते हैं, क्या बोला जा रहा है कि बंगाल के अकाल की रचना से, ठीक ना, इसको समझना ध्यान से कि बंगाल के अकाल की रचना से विधा का प्रारंभ माना जाता है। संस्मरण विधा का, रिपोर्ताज विधा का, डायरी विधा का या यात्रा वृत्तांत विधा का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रिपोर्ताज विधा का।
ठीक, अब अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का सबसे अंतिम नंबर क्वेश्चन होगा कि मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा संपादित पत्र है। ये बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझना कि मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा संपादित पत्र है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि लगातार तीन सालों से क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। हंस, मर्यादा, कर्मवीर, धर्मयुग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हंस। तो मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा जो भी संपादित पत्र है वो हंस के नाम से है। किसके नाम से? हंस के नाम से। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आप इतने सारे वीडियोस अगर तैयार कर लेते हो जितना मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, यहाँ पे देखो इसके पहले मैं यहाँ पे एक और से वीडियो बना रखा हूँ, अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और चैनल का प्लेलिस्ट भी चेक कर लेना। वहाँ पे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के बच्चों को, यहाँ पे दोनों क्लास के बच्चों का मैं वीडियो बना रखा हूँ और वहाँ पे हर सब्जेक्ट की तैयारी टाइम टाइम से आप सभी को देखने को मिल जाएगी, ठीक ना। सारे सब्जेक्ट का आपको वीडियो वहाँ पे अपलोड होता हुआ दिख जाएगा। और अगर प्लेलिस्ट नहीं मिलता है तो डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लेना, यहीं से प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा या आई बटन पे ही भी मैं दे दूंगा, ठीक ना। तो आप जा करके वीडियो को बढ़िया से पढ़ लेना और पढ़ के ही जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।